नमस्कार आजब कजम में आप सभी का स्वागत है मैं हूँ आपके साथ मेगा आज मैं आपको उन सभी रहसे मई घटनाओं के बारे में बताऊंगी जिनका रहसे विज्ञानिक भी नहीं सुलजा सके और वो इन चीजों को देखकर काफी परिशान हो गए अमारी पृत्वी पर कई रहसे मई घटनाओं हो चुकी हैं जिनका विज्ञानिक आज भी पता नहीं लगा पाए हैं नाहीं उन्हें सुलजा सके हैं इन घटनाओं से जुड़े कई रहसे मई किस से लोगों के बीच आज भी काफी पश्चुरित हैं इन रहसे मई घटनाओं से जुड़े कुछ जगे तो ऐसी हैं जो हाँ पर जाने की आज भी कोई हिम्मत नहीं करता इन रहसे मई घटनाओं की गुथी सुलजाने के लिए विज्ञानिकों ने इन पर कई रिसर्च भी किये उसके बाद भी वो इन राजों से परदा नहीं उठा सके हैं भले ही विज्ञान इन रहसे में परदा नहीं उठा पाया हो पर उसके लिए ये जगे हमेशा एक कौतु हल का विशे बने रहते हैं इन स्थानों पर अक्सर कई अजीबों गरीब घटनाएं होती हैं जो देश विदेश में गाहे बजाहे खुबसुर्खियां भी बटोरती हैं कभी नगभी आपने भी इन घटनाओ को या फिर उन से जुड़े किसी रहस सिमय खबर के बारे में तो जरूर सुना होगा अगर नहीं तो आज मैं आपको उन सभी के बारे में बताऊंगी हम सभी ने देजावू को अपने जीवन में कई भार अनुभव किया है देजावू से अभी प्राए उस अनुभव से है जब हमें लगता है कि ये पहले भी हमारे साथ हो चुका है अक्सर किसी नई जगे नए इनसान से या फिर कोई फिल्म देखने पर हमें कभी कभी ऐसा लगता है कि जैसे हम पहले भी ये चीज़ देख चुके हैं या मैसूस कर चुके है वैग्यानिकों ने देजावू को लेकर कई थियोरीज भी बताई है हालकि इसके राज से अब तक पर्दा नहीं उट पाया है महीं कई अध्यात्मिक मानिताएं तो ये भी कहती हैं कि देजावू हमारे पूर जन्म की यादे होती हैं जो अपने आपको दोहराती रहती है बर्मूडा ट्राइंगल मैं विश्वास के साथ कह सकती हूँ आप सभी ने बर्मूडा ट्राइंगल के बारे में तो सुनाई होगा ये जगे पिछले सौ सालों से रहस से बन चुकी है खई शोद और रिसर्च के बाद भी विग्याने किसके राथ से परदा नहीं उठा सके हैं विश्वले लंबे समय सो ना जाने कितने ही विमान, एरक्राफ्स और जहाज इसके संपर्क में आने की वज़े से रहसमई तरीके सगायब हो चुके हैं ये जगे उत्तर अट्लांटिक महास सागर में ब्रिटेन का एक प्रवासी शेत्र है ये संयोग तो राज अमेरिका के पूर्व तट पर मियामी से महज 1770 किलो मीटर और हैलिफेक्स नोवा स्कोटिया के दक्षिड में 1350 किलो मीटर की दूरी पर है आपने मचलियों, सापों, मेंडकों, मकडियों और केचूओं की बारिश के बारे में तो सुना होगा अगर नहीं तो ये रहसे माई बारिश केंटुकी में सन 1876 में होई थी इस रहसे माई बारिश की रात से आस तक कोई भी परदा नहीं उठा सका है वज्ञानिक भी आस तक इस बात का पता नहीं लगा सके हैं कि आखिर बारिश में साप, मकडी और मेंडक कैसे गिरने लगे ये बात आज तक एक रहसे बना हुआ है UFO का देखे जाना एलियन लाइफ पृत्वी वासियों को हमेशा अपनी तरफ खीशती है और हमेशा एलियन एक ऐसा टॉपिक है जिस पे हम बात करना चाते हैं जिसे हम देखना चाते हैं ऐसे में कई लोगों ने ये दावा भी किया था कि उन्होंने एलियन्स की रहसे मई उड़न तश्तरियों को देखा है कुछ समय पहले अमेरिका के पूर्व राश्पती बराक उबामा ने भी इस बात को सुई का रहा था कि अमरीकी सरकार के पास कई ऐसे रहसे में यू आफो के वीडियों हैं जिनके रहसे से अब तक परदा नहीं उठाया गया है दोस्तों मुझे कॉमेंट सेक्शन में जरूर बताएं आप इन में से किस घटना के बारे में जो आनते हैं अजब गजब में फिलाल इतना ही नमस्कार